स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं ICC men's T twenty world cup का मैच नंबर यहाँ से सैंतीस जो कि खेला जाएगा न्यूजीलैंड और आयरलैंड के बीच में। ऐसे में दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या कुछ पॉसिबल चेंजेस हो सकता है, वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting your time video को हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्किप मत कीजिए, बात सुन लीजिए। स्टार्टिंग में ही आप लोगों की एक इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहूँगा कि ये मुकाबला और कोई भी मुकाबला जो कि मैं आप लोगों को कवर करता हूँ उसकी फाइनल टीम विद गाइडेंस आप लोगों को मेरे telegram के चैनल पे ही प्रोवाइड कराई जाती है, तो जुड़ना ना भूलें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन comment बॉक्स में लिंक होगा, आ जाना लिंक के through. By the way link work नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो बस आप लोग इतना लिख कर सर्च कर लेना, आप लोगों को मेरा telegram का चैनल मिल जाएगा, ठीक है। सर्चिंग से आना तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे पिंड मैसेज लिखा होगा, पिंड मैसेज चेक कर लेना। छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पर आए हो। और खुद भी लगभग मैं छः सालों से फैंटेसी स्पोर्ट्स खेलता हूँ, तो आप लोग ये सब्सक्राइबर देखकर मेरे स्किल्स का अंदाज़ा मत लगाना। आप लोग यहाँ पे जुड़िएगा तो फिर आप लोगों को जाने का मन नहीं करेगा, बहुत मज़ा आएगा। यहाँ पे बहुत सारे जितने भी लोग ऑलरेडी हैं ना, बहुत अच्छी विनिंग करते हैं, तो अगर आप इन लोगों में नहीं आते तो प्लीज़ आप लोग भी आ जाना। इस सेकंड चैनल है तो इस वजह से आप लोगों को यहाँ पे सब्सक्राइबर कम देखने को मिल रहे हैं, तो होप आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो जाएंगे। चलो दोस्तों यहाँ से हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को इंपॉर्टेंट बात बताता चलूँ, चार नवंबर को नौ बज के तीस मिनट ग्रुप वन का ये मुकाबला खेला जाएगा। आप लोगों को मालूम है मतलब कि अब आखिरी यहाँ पे मुकाबले कुछ बचे बचे कुछ हैं सुपर ट्वेल्व के। अब मतलब ICC men's T twenty world cup का अंजाम मतलब ख़त्म ही होने वाला है। ऐसे में ये ग्राउंड वेन्यू का यहाँ पे वेन्यू की बात किया जाए तो एडिलेड का ये वेन्यू रहने वाला है। यहाँ पे दोस्तों पिच क्या कुछ बिहेव करती है तो आप लोगों को बताता चलूँ, सेम ग्राउंड था जहाँ पे इंडिया बांग्लादेश का मुकाबला खेला गया था, तो आप एक बैटिंग करने के लिए अच्छी खासी सरफेस यहाँ पे मान के चल सकते हो, ठीक है। बैट्समैन यहाँ पे आप लोगों को अच्छा खासा स्कोर करते हुए दिख सकते हैं, और जो कि मतलब पेसर्स होते हैं ना, फास्ट बॉलर, वो आप लोगों को थोड़ा सा विकेट चटकाते हुए दिख सकते हैं। हेड टू हेड मुकाबले देखते हैं, चार मुकाबले टोटल खेले गए हैं। आयरलैंड टीम का खाता ही नहीं खुला और चारों मुकाबले यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम ने वोन किया है। यहाँ पे जब जब मुकाबले होते हैं क्या कुछ होता है, सात मुकाबले खेले गए हैं, चार बैटिंग फर्स्ट और चेज करने वाली टीम ने तीन मुकाबले को वोन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ बयासी रन है, तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी अच्छी ये बैटिंग सरफेस है, अगर एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी बन रहा है तो। हाईएस्ट स्कोर जो कि ऑस्ट्रेलिया टीम का है, दो से यहाँ से दो सौ तिरासी रन, सॉरी दो सौ तैंतीस रन दो विकेट के नुकसान पे। और लोएस्ट जिम्बाब्वे का है जो कि इसी साल मतलब दो दिन पहले ही बना, एक सौ सत्रह रन बना के ऑल आउट हो गए थे जिम्बाब्वे वाले। स्कोरिंग पैटर्न पर नजर डालते हैं क्या कुछ स्कोर बनता है, तो एक सौ पचास से कम दो बार स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में एक बार स्कोर बना है, वहीं एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में तीन बार स्कोर बना है, बाकी एक सौ नब्बे से ज़्यादा यहाँ पे एक बार स्कोर बना है। अब दोस्तों देखो, मैं आप लोगों के आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बताता चलूँ कि यहाँ पे जो न्यूजीलैंड और आयरलैंड की टीम है, इसमें आप लोगों को मालूम है न्यूजीलैंड की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग साइड है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा मैटर नहीं करेगा कि न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बैट करती है या फर्स्ट फर्स्ट बॉल करती है। नाइन्टी परसेंट चांसेस मान के चल सकते हो कि आप लोगों को ये मुकाबला न्यूजीलैंड की टीम ही वोन करती हुई दिख सकती है। तो मुझको जहां तक लगता है, अगर मान लो न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बैट करेगी ना तब भी जीत सकती है, सेकंड बैट करेगी तब भी जीत सकती है। हाँ, यहाँ से स्कोरिंग पैटर्न थोड़ा लेकिन आप लोगों को चेंज देखने को मिल सकता है। मान लो अगर आयरलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप लोगों को ये स्कोर 150 के अंदर देखने को मिल सकता है। वहीं अगर न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बैट करती है तो ये स्कोर आपको 170 से 190 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो होप जो चीज़ मैं यहाँ पे आप लोगों को समझा रहा हूँ आप लोगों को अच्छे से यहाँ पे समझ में आ रहा है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों यहाँ से न्यूजीलैंड टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो देखो इनके तरफ से ना फिन एलन के साथ डीवन कॉनवे ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं। बस एक मुकाबला इन लोगों को जीतना है और इन लोगों के नाम के सामने क्यों लिखा जाएगा, ठीक है। इनकी टीम क्वालिफाई ऑलमोस्ट कर ही चुकी है, समझ जाओ। अब देखो फिन एलन पिछले मुकाबले में मात्र सोलह का ही स्कोर कर पाए थे, वैसे यंग खिलाड़ी, अच्छा टैलेंटेड खिलाड़ी है ये, तो हो सकता है क्या मालूम इस मुकाबले के लिए इनको रेस्ट पे भी भेजा जा सकता है और जो कि एक्सपीरियंस खिलाड़ी मार्टिन गप्टिल है उनको अंदर लाया जा सकता है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ से और डिवन कॉनवे के बारे में, तो मात्र तीन का स्कोर ये कर पाए थे। पिछला दो मुकाबला इनका बहुत ही कह सकते हो बुरा गया, लेकिन खिलाड़ी बहुत अच्छे हैं। आते ही बानवे रनों का स्कोर किए थे जो कि आप लोग देख सकते हो। केन विलियमसन की बात करते हैं तो चालीस रनों का स्कोर ये किए ज़रूर थे, लेकिन ये जो चालीस बॉल है ना, चालीस बॉल खेलने के बाद ये चालीस रन किए थे। तो मतलब टी ट्वेंटी में इतने बड़े खिलाड़ी से केन विलियमसन जैसे खिलाड़ी अगर चालीस बॉल खेल के चालीस रन कर कर रहे हैं तो आप लोग समझ सकते हो कहीं ना कहीं विलियमसन को बैटिंग करने में बहुत दिक्कत हो रही है। विलियमसन जैसे खिलाड़ी चालीस गेंद खेल के आसानी से आप लोगों को पैंसठ सत्तर तो ईजिली करते हुए दिखने चाहिए थे। तो कहीं ना कहीं इनका फॉर्म थोड़ा सा कंसीडर रहने वाला है। वहीं ग्लेन फिलिप्स की बात करते हैं, क्या लाज, लाजवाब बैटिंग की थी भाई ने यार, बासठ रनों का स्कोर किया था और उससे पहले भी देखोगे तो 105 रनों की स्कोरिंग की थी इन्होंने। वहीं डेरी मिचेल के देखिएगा तो तीन रन थे, वहीं बॉलिंग नहीं करते हैं, वैसे हैं ये ऑलराउंडर खिलाड़ी लेकिन बॉलिंग किए नहीं अभी इसकी वर्ल्ड, इस वर्ल्ड कप में जितने मुकाबले खेले हैं, दो मुकाबले खेले हैं लेकिन बॉलिंग किए नहीं है। वहीं जेम्स नीसम ने की, की बात करते हैं तो छः रनों का स्कोर ये किए थे, बाकी बॉलिंग ये भी नहीं किए हैं पिछले तीन मुकाबले से वर्ल्ड कप में। वहीं मिचेल सैंटनर की बात करते हैं, सोलह रनों के स्कोर किए थे, प्लस बॉलिंग करते हुए एक विकेट इनको मिला था। ईश सोढ़ी को भी एक विकेट मिला था, टिम साउदी को भी एक विकेट मिला था, बाकी लॉकी फर्गूसन को दो विकेट मिला था। आपको बताता चलूँ सोलह से बीस परसेंट लोग अपनी टीम में लॉकी फर्गूसन को ट्राई कर रहे थे और हम लोगों की टीम में लॉकी फर्गूसन थे और लाजवाब अपना ये मुकाबला गया था। वहीं ट्रेंट बोल्ट का विकेट से खाता ही नहीं खुला था। अगर मैं आप लोगों को इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर बताऊं तो आप लोग देखो यहाँ से ट्रेंट बोल्ट के साथ टिम साउदी को ओपनिंग में मान सकते हो, डेथ में Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson को आप लोग मान के चल सकते हो। खिलाड़ी जो कि इनके तरफ से बेंच पे गए थे मार्क चैपमैन थे, पिछला मुकाबला मतलब पहला मुकाबला खेले थे, ना ही उसमें इनको बैटिंग मिली थी और ना ही टीम ने इनसे बॉलिंग करवाई थी। अब देखो इनके तरफ से ज़्यादा बॉलर्स यूज़ नहीं होते हैं, बॉलिंग इन्फॉर्मेशन में हम लोग देख लेते हैं यहाँ से जो खिलाड़ी अच्छे खासी ओवर डालते हुए दिख सकते हैं। तो Trent Boult, Tim Southee, Mitchell Santner, Lockie Ferguson और ईश सोढ़ी, ये चार बॉ-, पांच बॉलर है और पांचों ही आपको चार चार ओवर करते हुए दिख सकते हैं। यहाँ से दोस्तों बात करते हैं जो कि दूसरी टीम होने वाली है आयरलैंड की टीम। इनके तरफ से देखो बहुत बुरा हाल है, कह सकते हो वर्ल्ड कप से बाहर ही हो चुके हैं। ये स्टार्टिंग में वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम को यहाँ पे जो कि दो बार की विश्व विजेता टीम है उन लोगों को बाहर करके यहाँ पे इन लोगों ने सुपर ट्वेल्व के लिए क्वालिफाई किया था, लेकिन सुपर ट्वेल्व में बहुत अच्छा कहोगे नहीं कि इन लोगों का परफॉर्मेंस था।
अब देखो इनके तरफ से पॉल स्टिर्लिंग के साथ एंड्रू बलबरीन आप लोगों को ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। पॉल स्टिर्लिंग पिछले दो मुकाबले से बिल्कुल ही फ्लॉप है, ग्यारह का स्कोर कर पाए थे पिछले मुकाबले में और जो कि ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट मुकाबला खेला गया था। वहीं एंड्रू बलबरीन मात्र छह रनों का स्कोर कर पाए थे। लॉक एंड टकर लाजवाब फॉर्म में ये बंदा चल रहा है भाई, इकहत्तर रनों का स्कोर इन्होंने किया था। वहीं हैरी टेक्टर ये भी एक इनफॉर्म खिलाड़ी हैं, लेकिन इस वर्ल्ड कप में अगर एक पैंतालीस रनों वाले स्कोर छोड़ दिया जाए तो ज़्यादा इनके बैट से कुछ देखने को मिला नहीं है। पिछले मुकाबले में मात्र छः का स्कोर ही कर पाए थे, लेकिन आप लोगों को ये भी अच्छा खासा स्कोर करते हुए दिख सकते हैं। वहीं कुटेस कैंपर की बात करते हैं तो यहाँ बैटिंग से खाता नहीं खुला था और पिछले मुकाबले में टीम ने इनसे बॉलिंग ही नहीं करवाई थी। वहीं जोश डॉकरेल की बात करते हैं तो बैटिंग से खाता इनका भी नहीं खुला था, वहीं बॉलिंग से इनको विकेट भी नहीं मिला था। गैर्थ डेलनी का देख सकते हो चौदह रन प्लस बॉलिंग भी करते हैं जिनमें ये विकेट लेस गए थे। अब मार्क एडर पिछला चार मुकाबले में इनको एक भी विकेट नहीं मिला। आप लोग यहां से देख सकते हो पिछला भी मुकाबला जहां पे ये कि विकेट लेस गए थे, उससे पहले जो कि मुकाबले यूएई वगैरह जैसे टीम के खिलाफ, छोटी टीम्स के खिलाफ खेले जा रहे थे, वहां पे ये विकेट निकाल रहे थे। फिर हैंड की बात करते हैं तो पिछले मुकाबले में इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। बाकी बैरी मैकेटी जो कि अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया मुकाबला खेला गया था, लाजवाब परफॉर्मेंस था और तीन विकेट गुच्छे में इनको मिल गया था। वहीं जोशुआ लिटिल भी इनके तरफ से एक बहुत ही होनहार और मतलब टैलेंटेड खिलाड़ी हैं, दो विकेट पिछले मुकाबले में इनको भी मिला था। इनके तरफ से अगर हम लोग ओपन डेथ बॉलर की बात किया जाए तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ओपनिंग में जोस लिटिल, मार्क एडर और बैरी मैकटी भी आप लोगों को बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। वहीं डेथ में बैरी मैकटी, जोस लिटिल और मार्क एडर आप लोगों को बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। खिलाड़ी सीमी सिंह जो कि इनके तरफ से बेंच पे गए हैं, इनका रिसेंट स्कोर आप लोग देख सकते हो। बाकी बात करते हैं इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन जो कि खिलाड़ी आप लोगों को अच्छी खासी ओवर डालते हुए दिख सकते हैं, तो यहाँ से Josh Little, Mark Adair, Barry McCarthy का आप लोग नाम मान के चल सकते हो। बाकी जितने भी बॉलर है, एक यहाँ से देखोगे तो ग्रेथ डेलनी कुछ एक आध ओवर अच्छा फेंक रहे हैं पिछले मुकाबले से। बाकी और जैसे कि ये सिमी सिंह तो खेल ही नहीं रहे हैं और कूटेस कैंपर के भी ओवर कटते हैं। बाकी जोश डॉकरेल पिछले मुकाबले में चार ओवर डाल जरूर दिए थे, लेकिन ये कंटिन्यूसली बॉलिंग डालते नहीं है। आप लोग इनके नाम के सामने डीएनबी का मतलब होता है do not bat, do not ball, ठीक है, अगर बॉलर है तो do not ball, तो आप लोग यहाँ से बिल्कुल रीड करके चल सकते हो। बाकी आयरलैंड के ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड मैंने यहाँ पे मेंशन किया, अगर आप चाहो तो बिल्कुल रीड भी कर सकते हो। लेकिन इनकी टीम ने रिसेंट में काफ़ी मुकाबले खेल लिए हैं, इन्हीं की टीम ने नहीं मतलब वर्ल्ड कप में बहुत सारे मुकाबले रिसेंट में सारी टीम ने खेल लिए हैं, तो काफ़ी कुछ रिसेंट स्कोर से वैसे अंदाज़ा लग जा रहा है। बाकी आप लोग चाहो तो बिल्कुल यहाँ से रीड करके चल सकते हो, ये रिकॉर्ड आप लोगों को कभी भी यहाँ पे प्रॉफिट में ही रखेगा, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ से देख लेना, ठीक है। बाकी बात करते हैं न्यूजीलैंड के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है, अगर आप चाहो तो इनके तरफ से भी, भी, बिल्कुल जितने खिलाड़ी ये चेक कर सकते हो। मुझको लगता है इस मुकाबले में मार्टिन गप्टिल खेल सकते हैं और ये I think Martin Guptill का आखिरी वर्ल्ड कप भी होने वाला है। एक सौ बाईस मुकाबले तीन हज़ार पाँच सौ इकतीस रन, बैटिंग से इकतीस का इनका एवरेज है। आप लोग इनके तरफ से जितने खिलाड़ी आप लोग सबका रीड करके चल सकते हो। बाकी बात करते हैं क्या कुछ अपनी टीम ड्रीम इलेवन पे बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से, उससे पहले आप लोगों को एक ही बात इंपॉर्टेंट बताना चाहूँगा कि मतलब आप लोग पहले तो देखो वीडियो देख कर आया करो, तभी जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाऊंगा आप लोगों को अच्छे से समझ में आ पाएगी। और होप दोस्तों जो चीज़ें मैं वीडियो में समझाता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आता है और बहुत अच्छा मुझको भी लगता है। काफ़ी ज़्यादा लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज करते हैं कि भाई आपकी वीडियो देखकर मेरा मेरा जितना भी लॉस हुआ था मैं सब कुछ मतलब प्रॉफिट में कर लिया, जो कि बाकी लोगों की वीडियो देखकर या फिर बाकी टीमों से खेल कर हो रहा था। तो मेरा बताने का मोटिव यही रहता है दोस्तों कि आप लोग फैंटेसी में कुछ सीख पाओ, ठीक है। टीम कॉपी पेस्ट करने से कुछ भी नहीं होता है। बाकी ये जो लोग मतलब फेस रिवील वीडियो बनाते हैं, मैं फेस रिवील वीडियो भी बना सकता हूँ, बट अभी देखो मेरे पास बजट नहीं है। जो बात मैं है, है मैं आप लोगों से क्लियर बोलूँगा, आप लोगों से छुपाने की कोई आवश्यकता पड़नी नहीं चाहिए। तो ऐसे में देखो भाई फेस रिवील वीडियो से कुछ नहीं होता है, वीडियो में इन्फॉर्मेशन कितना है मैटर ये करता है, मतलब ये मैटर नहीं करता है कि आप कॉन्टेंट क्या बनाते हो, क्वालिटी आप लोग की होनी चाहिए अच्छी, तभी मैटर करता है। तो होप आप लोगों को जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, सिर्फ आप लोगों को मेरी वॉइस ही सुनाई दे रही है, लेकिन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा हो। मेरा चेहरा देखना है तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। देखो विकेट कीपर सेक्शन से डेवन कॉनवे, लॉकिन टकर और फिन एलन तीनों को ही फिलहाल मैंने टीम में ट्राई किया है। अब ऐसा हो अब ऐसा होता है कि फिन एलन को यहाँ पे रेस्ट पे भेजा जाता है और इनके प्लेस पर अगर मार्टिन गप्टिल को खिलाया जाता है तो मैं आप लोगों को वो भी इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फिलहाल तो मुझको लग रहा है फिन एलन अगर खेलते हैं तो पिछले मुकाबले के अकॉर्डिंग फिन एलन को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से, तो ग्लेन फिलिप्स, पॉल स्टिर्लिंग और फिर यहाँ से मैंने जॉर्ज डॉकरेल को टीम में ट्राई किया है। अब देखो जॉर्ज डॉकरेल हर मुकाबले में बॉलिंग करते नहीं है, लेकिन मैं हर बार कहता हूँ अगर बैटिंग सेक्शन में कोई बॉलर टाइप का खिलाड़ी मिल रहा है तो आप अपनी टीम में कभी में मत छोड़ो। देखो यहाँ से मात्र सत्रह से बीस परसेंट के लोग समथिंग अपने टीम में इनको ट्राई कर रहे हैं। अब मान लो गलती से भी भाई दो विकेट बंदा निकाल देता है तो मजा आ जाएगा, और बैटिंग से अगर दस पंद्रह रन भी कर देता है ना तो ईजिली आप लोगों को सत्तर से अस्सी पॉइंट ये देके जा सकते हैं। बाकी ऑप्शन की बात किया जाए, केन विलियमसन का ऑप्शन है, तो वैसे भी मैंने ऑलरेडी सात खिलाड़ी ले लिए हैं, तो केन विलियमसन को लेने के लिए फिर आप लोगों को फिन एलन ड्रॉप करना पड़ेगा। लेकिन केन विलियमसन पिछले मुकाबले में चालीस का स्कोर किए थे, लेकिन ये जो चालीस रन था ना बहुत स्ट्रगल के साथ इन्होंने किया था। अब हो सकता है पिछले मुकाबले में इनके साथ इनके सामने इंग्लैंड की टीम थी, यहाँ पे आयरलैंड की टीम है, तो हो सकता है मतलब अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं, तेज गति से स्कोर भी कर सकते हैं, लेकिन फिर मतलब थोड़ा सा मुझको इनका फॉर्म का डर लग रहा है। नहीं तो खिलाड़ी तो बहुत लाजवाब है, इनके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए। इनके बारे में बताना मतलब यही हो जाएगा कि सूरज को दिया दिखाने वाला काम हो जाएगा। अब देखो आयरलैंड की टीम ना भाई उन्नीस सौ चार से I think cricket खेलती है, तो बहुत एक्सपीरियंस टीम है, सौ सालों से ज़्यादा हो चुका है इन लोगों को क्रिकेट खेलते हुए। तो फिलहाल देखो तीन मैंने बैट्समैन लिए, तीनों को लेने के पीछे का लॉजिक भी मैंने आप लोगों को बता दिया। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, मिचेल सैंटनर एक लाजवाब पिक रहने वाले हैं, चार ओवर करके देंगे, प्लस आप लोगों को फाइव डाउन बैटिंग करके देने वाले हैं और कंटिन्यूसली विकेट भी निकाल रहे हैं, तो ऐसे में अच्छे पिक रहने वाले हैं। बाकी गेर्थ डेलनी को टीम में ट्राई किया है जो कि कंटिन्यूसली बॉलिंग डाल रहे हैं। आप देखो कूटेस कैंपर को मैंने ड्रॉप किया है, कूटेस कैंपर के स्टार्टिंग के कुछ मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस आ रहा था, लेकिन बात वही थी कि तब इनको मौके भी दिए जा रहे थे। अब यहाँ पे इनसे सिर्फ टीम बैटिंग करवा रही है, बॉलिंग करवा नहीं रही है तो प्लेयर को मतलब चांस भी नहीं मिल पा रहा है परफॉर्मेंस देने का। तो फिलहाल देखो मैंने इस वजह से इनको ड्रॉप किया है। अब मैं देखूंगा कि कितने बॉलर आयरलैंड की तरफ से खेल रहे हैं और ये इनके पास बॉलिंग कराने के चांसेस है कि नहीं, तब इनको अपनी टीम में ट्राई करके चल सकता हूँ। तो टे, telegram पे एक्टिव रहना इसके लिए। बात करते हैं देखो बॉलिंग सेक्शन से, तो यहाँ से Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson को ही मैंने टीम में ट्राई किया है। बहुत सारे लोग यहाँ से जोशुआ लिटिल को अपने टीम में ट्राई कर रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देना चाहूँगा, ये मुकाबला काफ़ी हद तक टॉस पे भी डिपेंड करने वाली है कि कौन सी टीम फर्स्ट बैट और कौन सी टीम फर्स्ट बॉल कर रही है। मान लो आयरलैंड की टीम अगर फर्स्ट बॉल करेगी तो हो सकता है मैं गेर्थ डेलनी और यहाँ से लोकेन टकर को दोनों को ड्रॉप करके जोशुआ लिटिल और फिर मार्क एडर को भी अपने टीम में ट्राई करके चल सकता हूँ, जो कि डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं। तो डेथ में कहीं ना कहीं विकेट मिलने के काफ़ी चांसेस रहते हैं, तो इन लोगों को मैं ट्राई करके चल सकता हूँ। फिलहाल मैंने दोनों को ही ट्राई ना करते हुए डेलनी और यहाँ से लोकेन टकर को अपनी टीम में लिया हुआ है। बात करते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो फिलहाल देखो मेरी टीम के कैप्टन डिवन कॉनवे रहने वाले हैं। हो सकता है अच्छा स्कोर कर दें क्योंकि पिछले दो मुकाबले से फ्लॉप है और स्टार्टिंग के मुकाबले में लाजवाब स्कोरिंग किए थे और सामने बहुत मजबूत मतलब बॉलिंग लाइनअप है नहीं, तो आप लोगों को स्कोर करते हुए दिख सकते हैं। यहाँ से देखो वीसी की बात करते हैं तो फिलहाल मेरे वाइस कैप्टन यहाँ से ग्लेन फिलिप्स रहने वाले हैं। अब ग्लेन फिलिप्स को मैं तभी वाइस कैप्टन बनाऊंगा जबकि न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बैट करेगी। क्या मालूम यहाँ पे सेकंड बैट करते हुए चार नंबर पे मतलब बैटिंग ही ना आए या फिर बैटिंग आए भी तो ज़्यादा मतलब बोर्ड पे आयरलैंड की टीम स्कोर ना बना पाए, तो ऐसे में क्या पता ग्लेन फिलिप्स को ज़्यादा स्कोरिंग करने का मौका नहीं मिले तो फिर ये वेस्ट हो सकते हैं। तो अगर इनकी टीम मतलब न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बैट करेगी तो ग्लेन फिलिप्स को मैं यहाँ पे वीसी ट्राई करके चल सकता हूँ। अदरवाइज यहाँ से Trent Boult, Tim Southee, Lockie Ferguson का भी बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। तो आप लोगों को टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा, जहाँ के captain Devon Conway, vice captain के तौर पर ग्लेन फिलिप्स के साथ मैं गया हूँ। फाइनल टीम है नहीं, फाइनल टीम के लिए टॉस के टाइम आप लोग telegram पे एक्टिव जरूर रहना। मैंने आप लोगों को बता दिया किस तरह से आना है। सब्सक्राइबर देखकर स्किल्स का अंदाजा मत लगाना बिकॉज ये मेरा सेकंड चैनल है। तो होप आप लोग यहाँ पे जरूर आ जाओगे। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन comment बॉक्स में लिंक होगा, आ जाना, नहीं तो क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना लिख के भी आ सकते हो। आना तो पिंड मैसेज छः जून का चेक कर लेना। और खुद भी लगभग मैं छः सालों से फैंटेसी स्पोर्ट्स खेलता हूँ, तो आप लोग आज जरूर जाना यहाँ पे। तो होप वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना। गलत चैनल पे मत जाना दोस्तों, मतलब लोगों ने मुझसे भी ज़्यादा फेक चैनल मतलब फेक चैनल भी बनाया है और फेक सब्सक्राइबर भी वो लेकर बैठे हैं, तो इस वजह से बोल रहा हूँ आप लोग आना, पिंड मैसेज वगैरह चेक कर लेना। छः जून का मैसेज होगा तो सिर्फ रियल ही चैनल पे हो सकता है, क्योंकि ये वो मैसेज फेक चैनल वाले भी ये कॉपी करके अपने में डाल सकते हैं, लेकिन वो छः जून का डेट नहीं ला सकते हैं, असंभव है, ठीक है। तो आप लोग आ ज़रूर जाना। तो होप यहाँ पे आते आते हो सकता है आपके सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं, ये ज़्यादा मैटर नहीं करने वाला, आना बहुत मजा आने वाला है। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।